Hello friends, welcome back in our channel. ये वही snake plant का पॉट है जिसमें से निकालकर मैंने अपने टेरेस पर प्लांट लगाए थे और सभी प्लांट लग चुके हैं। बेशक से दो महीने लगे हैं लेकिन लग गए हैं। न्यू लीव्स निकल कर आ रही है सभी पॉट से। इस प्लांट की बात करें तो ये एक इंडोर प्लांट है। ये नेचुरल एयर प्यूरिफायर है। मीन्स हवा में जो टॉक्सिन होते हैं वो अपने लीव्स में खींच लेता है और भरपूर मात्रा में ऑक्सीजन रिलीज करता है। ये प्लांट वास्तु के अकॉर्डिंग भी अच्छा होता है क्योंकि ये गुड लक अट्रैक्टिव प्लांट है, पॉजिटिव एनर्जी देता है। जो लोग घर से ज़्यादातर बाहर रहते हैं या जो लोग नए नए terracegarden में आए हैं वो लोग भी इसे लगा सकते हैं क्योंकि ये लो मेंटेनेंस प्लांट है, इजी टू केयर है। मीन्स इसे लगाना जितना आसान है उतना ही इजी इसी इसे अपने गार्डन में बनाए रखना है। और एक बार आने के बाद ये कहीं नहीं जाता। एक बार में ये कई बेबी snake plant भी प्रोड्यूस करता है जिसे आप इजीली निकालकर दूसरे पॉट में शिफ्ट कर सकते हैं। इसे वीक में एक बार पानी देना चाहिए। वैसे तो ये हार्डी प्लांट होता है लेकिन आप इसे धूप में नहीं रख सकते। बेशक से आप इसे कमरे में रख लो, लाइट की रोशनी से भी चल जाएगा। इसे आप सिंगल लीव से भी प्रोपेगेट कर सकते हो, बहुत इजीली हो जाता है। आप इसे पानी में भी प्रोपोगेट कर सकते हो और डायरेक्ट मिट्टी में भी, बस थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन हो जाता है। और ऐसा होता है कि आप न्यू प्लांट लगाते लगाते थक जाओगे पर ये नहीं रुकेगा, और अगर आप रुक गए तो ये प्रोपोगेट होते होते आपके पॉट को भी तोड़ देता है। सिंगल लीव्स के अलावा आप इसे डायरेक्ट मिट्टी से भी निकाल कर जिसमें बल्ब हो आप इसे वेल ड्रेन मिट्टी बनाकर रिपोर्ट कर दें। जिसमें बल्ब होंगे वो जल्दी मल्टीपल होते हैं। एक बार आने के बाद ये आपके गार्डन से कभी नहीं जाएगा। ये प्लांट सिर्फ एक ही रीज़न से मरता है, ओवर वाटरिंग के। इसलिए आप इसे पानी कम से कम हफ्ते दस दिन में एक ही बार दें। ये बहुत अच्छा प्लांट है। ये सचमुच नो केयर प्लांट है। मीन्स कभी-कभी हमारी किसी मिस्टेक से अगर इसकी लीव्स गल रही हैं तो इसे आप अलग कर दें, बस आपको और कुछ नहीं करना, ये अपने आप ही ठीक हो जाता है। अगर आपके गार्डन में ये प्लांट अभी तक नहीं है तो आप इसे लगा सकते हैं, बहुत अच्छा प्लांट है। ये मेरा वही snake plant है जिसे मैंने थोड़े दिन पहले लगाया था। लग तो गया था ये पहले ही, बट इसका पहला बेबी snake plant अब निकला है। छोटू सा है, देखो कितना अच्छा लग रहा है। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर।